देखिए दोस्तों, शपथ इन्होंने संविधान के लिए है और संविधान के अंतर्गत जब सुप्रीम कोर्ट एक्शन लिया है, इलेक्टोरल बॉन्ड को बंद किया है, रद्द किया है, क्योंकि वो संविधान के खिलाफ था, तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय को धर्म के खिलाफ बताने के लिए, लोगों की आस्था के खिलाफ बताने के लिए एक प्रतीकात्मक वाक्य बोला है और जिसमें इन्होंने कहा है कि ये तो भला है कि उस जमाने में पीआईएल नहीं होता था, अदालत नहीं थी, नहीं तो सुदामा जी जो भगवान कृष्ण को चावल की पोटली दिए थे उसकी कोई वीडियो बना लेता और उस पर पीआईएल होता, भ्रष्टाचार का केस लग जाता। मैं भारत के प्रधानमंत्री द्वारा कहे गए इस बयान की कठोर निंदा करता हूं। यह अत्यंत आपत्तिजनक बयान है। यह बयान भारत में जो भ्रष्टाचारी हैं उनसे सुदामा जी की तुलना करने वाला है। यह बयान भारत के भ्रष्टाचारियों के खिलाफ भारत के न्यायालयों द्वारा किए जा रहे कार्रवाइयों को धर्म विरुद्ध बता करके संविधान के खिलाफ लोगों की धार्मिक भावना भड़काने की प्रवृत्ति वाला है। हम तो कह रहे हैं कि अगर अवतारी पुरुष हैं तो कुछ सबूत दें। राम जी अवतार लिए हैं, परशुराम जी ने इसका सबूत मांगा था, राम जी उसको साबित किए थे, कहानी के अनुसार यह बात आती है। तो मैं नरेंद्र मोदी से कहता हूं कि आप अवतारी पुरुष हैं, मैं मान लूंगा, बस एक ही काम करिए, सारे सुरक्षा के तामझाम हटा दीजिए, फिर हम ये मान लेंगे कि आप अवतारी पुरुष हैं और चाहे कुछ भी होगा आप तक आएगा ही नहीं कुछ, क्योंकि आप अवतारी हैं, आप तक कैसे आएगा। यानी प्रकारांतर से प्रयास यह है कि भारत का संविधान, भारत के संविधान के तहत चलने वाली न्यायिक व्यवस्था धर्म के खिलाफ है। प्रकारांतर से संदेश यह भी है दोस्तों, ये बहुत धीमे धीमे प्रयास करके संविधान को पीछे किया जा रहा है। तो इस वाक्य से संविधान को झटका लगा है, धक्का लगा है, और ऐसा कहने वाला व्यक्ति इसी संविधान की शपथ खाकर प्रधानमंत्री पद पर आसीन है। हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और दोस्तों आज मैं चर्चा करूंगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा दिए गए एक बयान पर। जी हां, मैं उनके इस बयान को सुनकर स्तब्ध हूं। वे हमारे देश की संवैधानिक कार्रवाइयों की, न्यायिक कार्रवाइयों की जो भ्रष्टाचार को रोकने के लिए होती हैं, उन्हें धर्म के विरुद्ध बताने की कोशिश कर रहे हैं। आज 19 फरवरी 2024 को राजस्थान के संभल जिले में कल्कि धाम का शिलान्यास हो रहा है। कल्कि धाम की स्थापना वहां आचार्य प्रमोद कृष्णन कर रहे हैं। ये संत भी बड़े अजब गजब हैं। अभी 2019 में लोकसभा चुनाव ये कांग्रेस के टिकट से इसी लखनऊ से लड़े थे राजनाथ सिंह जी के खिलाफ। इनके हजारों वीडियोज होंगे जिसमें नरेंद्र मोदी पर खूब व्यंग तंज कस रहे हैं। आज आचार्य प्रमोद कृष्णन ने क्या कहा, आप सुनकर दंग हो जाएंगे कि कैसे ये नेता नेता से संत, संत से नेता की यात्रा कर लेते हैं। इन्होंने कहा जैसे सबरी भगवान राम की प्रतीक्षा कर रही थी, जैसे विदुर भगवान कृष्ण की प्रतीक्षा कर रहे थे, वैसे मैं कल्कि धाम में मोदी जी की प्रतीक्षा कर रहा था। मतलब हद है। सबरी कब राम जी के खिलाफ कुछ कही है, कहीं मिलता है? विदुर जी कब कृष्ण के खिलाफ कुछ कहे, कहीं मिलता है? ये 2019 के बाद सबरी और विदुरपन इनके अंदर जाग गया होगा। नहीं, ये पहले साधु थे जो नरेंद्र मोदी जी की खुलकर आलोचना करते थे, हर बात पर ये विरोधी मंच पर देखे जाते थे। आप चाहे जिस मंच पर रहिए, राजनैतिक अधिकार है, संविधान द्वारा प्रदत्त आजादी है आचार्य कृष्ण जी, लेकिन आप कम से कम धार्मिक प्रतीकों का प्रयोग इस तरह से मत करिए। ये आस्था से जुड़े हुए प्रतीक हैं। नेताओं के चरित्र धार्मिक भक्तों से मेल नहीं खा सकते। ठीक वैसा ही ये कार्य, एक बयान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिया है। इन्होंने हमारी न्यायपालिका के द्वारा संवैधानिक क्रियाकलापों के संपादन को धर्म के विरुद्ध घोषित कर दिया। देखिए दोस्तों, शपथ इन्होंने संविधान की ली है और संविधान के अंतर्गत जब सुप्रीम कोर्ट एक्शन लिया है, इलेक्टोरल बॉन्ड को बंद किया है, रद्द किया है, क्योंकि वो संविधान के खिलाफ था, तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय को धर्म के खिलाफ बताने के लिए, लोगों की आस्था के खिलाफ बताने के लिए एक प्रतीकात्मक वाक्य बोला है और जिसमें इन्होंने कहा है कि ये तो भला है कि उस जमाने में पीआईएल नहीं होता था, अदालत नहीं थी, नहीं तो सुदामा जी जो भगवान कृष्ण को चावल की पोटली दिए थे उसकी कोई वीडियो बना लेता और उस पर पीआईएल होता, भ्रष्टाचार का केस लग जाता। भारत के प्रधानमंत्री द्वारा कहे गए इस बयान की कठोर निंदा करता हूं। यह अत्यंत आपत्तिजनक बयान है। यह बयान भारत में जो भ्रष्टाचारी हैं उनसे सुदामा जी की तुलना करने वाला है। यह बयान भारत के भ्रष्टाचारियों के खिलाफ भारत के न्यायालयों द्वारा किए जा रहे कार्रवाइयों को धर्म विरुद्ध बता करके संविधान के खिलाफ लोगों की धार्मिक भावना भड़काने की प्रवृत्ति वाला है। यह सम, यह बयान सुदामा के अपमान का है। क्या सुदामा जी ने जो पोटली में चावल दिया था वो छुपा कर दिया था? वो छुपा कर ले गए थे लज्जा के मारे कि इतने बड़े राजा को इतना सा चावल वो दे रहे हैं। उनके छुपाने का कारण गोपनीयता बरतना नहीं था मोदी जी। जैसे आप इलेक्टोरल बॉन्ड में करोड़ों करोड़ का चंदा ले रहे हैं और बता नहीं रहे हैं, तो इन पूंजीपतियों की तुलना जो अपना काम करवाने के लिए पार्टियों को फंड देते हैं और फिर सरकारी परियोजनाओं को अपने नाम करा करके खूब लाभ लेते हैं, उनकी तुलना आप सुदामा जी से कर रहे हैं। यह घोर आपत्तिजनक बयान है भारत के प्रधानमंत्री जी का, न्यायपालिका की साख के विरुद्ध है, धर्म के विरुद्ध है। बीजेपी के लोग धर्म की चादर ओढ़कर राजनीति कर रहे हैं तो इसका यह अर्थ नहीं है कि उनका धर्म पर एकाधिकार हो गया है, वो जो चाहे वो बयान देंगे। आप खुद बताइए दोस्तों कि सुदामा जी अपने मित्र कृष्ण के घर गए हैं प्रसंग के अनुसार, और जब कभी कोई भी अपने नातेदार मित्र के घर जाता है तो यह परंपरा रही है कि कुछ न कुछ वो लेकर जाता है। सुदामा जी इतने गरीब हैं कि उनके पास कुछ भी नहीं है कि लेकर जाएं। वैसे भी एक कहावत है कि राजा के पास, गुरु के पास कुछ न कुछ लेकर जाना चाहिए, कहावत है। तो अपने राजा के यहां जा रहे हैं, अपने मित्र के यहां जा रहे हैं, कुछ न कुछ लेकर जा रहे हैं। अभी देखिए आज ही की वीडियो आई है, बीएसपी प्रमुख मायावती जी अपनी पार्टी के विधायक उमाशंकर सिंह जी की शादी में गई हैं तो बहुत सारी भेंट उपहार दी हैं उन बच्चों को।
के बेटे की।
तो ये तो हमारे यहां की परंपरा रही है। उस परंपरा में जो कोई भेंट दे रहा है उसको आप किसी पूंजीपति द्वारा सरकार से लाभ लेने के प्रयोजन से पार्टी को चुपके से दिए जाने वाले चंदे से तौलेंगे, ये घोर आपत्तिजनक बात है। यह न केवल संविधान का अपमान है बल्कि धर्म में गफलत पैदा करने की कोशिश भी है। तो आप कल्कि अवतार हो जाइए, आप विष्णु अवतार हो जाइए, जिसको जो मानना है माने, संविधान आजादी देता है। मैं अपने देश के प्रधानमंत्री को सिर्फ प्रधानमंत्री मानता हूं और प्रधानमंत्री के रूप में उनकी पहली जिम्मेदारी संविधान की रखवाली करनी है, संविधान की मर्यादा बनाए रखने की है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 261 में कहा गया है कि न्यायालयों के प्रति आस्था और विश्वास बनाए रखा जाएगा। देश के प्रधानमंत्री ही न्यायालय का अपमान कर रहे हैं, उपहास कर रहे हैं।
सिर्फ इसलिए क्योंकि पार्टी को पूंजीपति द्वारा दिए जाने वाले चंदों पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी। और ये केवल आप ही की पार्टी बीजेपी को दिए गए चंदे के कारण से ही तो रोक लगी नहीं है, ये तो किसी भी पार्टी को जो चंदा दिया गया है सब पर सवाल है, और जो कोई चंदा दिया है सब पर सवाल। इसमें सरकार का, प्रधानमंत्री का क्या लेना देना अगर प्रधानमंत्री साफ पाक हैं तो। दोस्तों, यह धर्म और राजनीति का जब घालमेल होता है तो मानवता चित्कार उठती है, क्योंकि धर्म को राजनीति से जोड़ते हैं। कभी भी कभी भी आप इतिहास में देखिएगा कि धर्म को राजनीति से जोड़ने वाले धार्मिक नहीं होते हैं। रावण इसका दृष्टांत है। यूरोप आगे क्यों गया? क्योंकि वहां धर्म से राजनीति को अलग किया गया। इसी नाते मानव विकास सूचकांक पर हैप्पी यानी खुशहाली के इंडेक्स में सबसे आगे है। भारत के लोग भी जब विदेश में कहीं महिमा गायन होता है ना, तब ही खुश होते हैं। हमारे परिवारों से कोई अगर यूरोप में जाके बस जाता है, वहां पढ़ने चला जाता है, वहां नौकरी मिल जाती है, तो बहुत गौरवान्वित महसूस करते हैं परिवार के लोग, समाज के लोग। क्यों? क्योंकि वह लोग विगत 500 वर्षों से अपने को शेष दुनिया से आगे बनाए हुए हैं। क्यों ऐसा कर पाए? क्योंकि वहां का प्रधानमंत्री शाम को सब्जी लेने खुद अपना झोला लेकर जाता है, उसके पीछे गार्ड नहीं चलते हैं। यहां जो लोग भगवान में इतना भरोसा रख रहे हैं तो गार्ड लेकर क्यों चल रहे हैं? हटा दें लोग गार्ड। जब ऊपर वाला जन्म दिया है, ऊपर वाला मौत देना चाहेगा दे देगा। तब तो मशीन गन पे भरोसा है, डिटेक्टर मशीन पर भरोसा है। इतने अवतारी पुरुष सब लोग हो गए हैं तो गार्ड को हटा के चले एकदम आराम से। महात्मा गांधी लंगोट लपेट करके लाठी लेकर चलते थे, हत्या हो गई तो हो गई। इंदिरा जी को कहा गया कि सिखों से सतर्क रहिए, उन्होंने कहा कि नहीं, भारत में सिख भी रहते हैं, भारत की सेना में सिख हैं, हमारी सुरक्षा में भी सिख की अगर ड्यूटी का क्रम आएगा तो हमारी सुरक्षा में आएंगे। शहीद हो गई हो गई, लेकिन अपनी बात से नहीं टली। तो आप जो कह रहे हैं उसको करिए। हम तो कह रहे हैं कि अगर अवतारी पुरुष हैं तो कुछ सबूत दें। राम जी अवतार लिए हैं, परशुराम जी ने इसका सबूत मांगा था, राम जी उसको साबित किए थे, कहानी के अनुसार यह बात आती है। तो मैं नरेंद्र मोदी से कहता हूं कि आप अवतारी पुरुष हैं, मैं मान लूंगा, बस एक ही काम करिए, सारे सुरक्षा के तामझाम हटा दीजिए, फिर हम ये मान लेंगे कि आप अवतारी पुरुष हैं और चाहे कुछ भी होगा आप तक आएगा ही नहीं कुछ, क्योंकि आप अवतारी हैं, आप तक कैसे आएगा।
तो दोस्तों, ये बड़ी क्षोभ का विषय है, बहुत पीड़ा का विषय है कि भ्रष्टाचारियों के विरुद्ध होने वाली न्यायिक कार्रवाई को धर्म की कहानी सुना करके अधार्मिक घोषित कर दिया जाए। यानी प्रकारांतर से प्रयास यह है कि भारत का संविधान, भारत के संविधान के तहत चलने वाली न्यायिक व्यवस्था धर्म के खिलाफ है। प्रकारांतर से संदेश यह भी है दोस्तों, ये बहुत धीमे धीमे प्रयास करके संविधान को पीछे किया जा रहा है। तो इस वाक्य से संविधान को झटका लगा है, धक्का लगा है, और ऐसा कहने वाला व्यक्ति इसी संविधान की शपथ खाकर प्रधानमंत्री पद पर आसीन है। उम्मीद करता हूं कि ऐसे बयानों के जो निहितार्थ हैं, जो छुपे हुए भाव हैं, वे आपके समझ में भी आ रहे होंगे। जय संविधान।